Hello everyone, welcome to guide Guidely. आज के क्लास में हम लोग मेंस लेवल का पजल करेंगे। मेंस लेवल का पेन क्या हो गया, पेन क्यों नहीं चल रही है? मेंस लेवल का पजल जो आपके लिफ्ट बेस्ड पे है, लिफ्ट बेस्ड पजल है। क्वेश्चन दिखा देता हूँ। क्वेश्चन आप चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैं हाइड हो जाता हूँ, एक सेकेंड, ये लीजिए। ठीक है, जो क्वेश्चन है टोटल लिफ्ट बेस्ड पे, आपको काम क्या करना है मेरे साथ, अगर आप सॉल्व करना चाहते हो इस सवाल को मेरे साथ कि रोज सके, तो आपको एक डायग्राम बना के रखना है। इन अ मल्टी, क्या करना है, in a multi storey building there are how many floor, there are 34 floor such that first floor is number 1 and 2 and so on till 34 तक आपको बना के रखना है अपनी कॉपी में। और कितनी लिफ्ट चल रही है ये भी, there are how many lift, lift P Q R S, total 4 lift will be there. कितनी लिफ्ट है, टोटल 4 लिफ्ट है। The stoppage of lift are based on certain condition such that no more lift, no more than 3 lift will stop on any floor. चलिए आइए इसको एक एग्जांपल के तौर पे समझते हैं। ये हिंदी वालों के लिए है बेटा, आप लोग हिंदी वाले जो लोग बहुत प्यार करते हैं हिंदी से, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। और अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप नहीं ज्वाइन किया तो टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए। आपको सर्च करना है at the rate rohit sir और रीजनिंग, स्पेस मत देना गुरु मेरे, रीजनिंग, ठीक। चलिए अब यहाँ पे अगर मैं बात कर लूं तो ये कह रहा है, मान लीजिए मैंने फ्लोर लिखे 1 से लेके 34, सबको दिख रहा है, विजिबल है, एक बार ये बता दो, यस सर विजिबल है, बस सब लोग यस कर दो, यस सर विजिबल है। 1 से लेके 34 मैंने देखिए आपके सामने लिखे हुए, मैं इस बार वीडियो पे आ जाता हूँ तभी आप लोग को पता चलेगा ना। मैंने क्या किया है, 1 से लेके 34 तक फ्लोर्स के नाम लिख दिए, ठीक। हर फ्लोर पे लिफ्ट रुक रही है, रुक रही है। एक लाइन मैं आपको बता दूं जिसको मैं अंडरलाइन, अ, करवा रहा था, एक बार आप लोग थीम समझ जाइए, साथ साथ करेंगे। ये कह रहा है the stoppage of the lift are based on certain conditions such that not more than 3 lift will stop on any floor. कहने का मतलब है, मान लीजिए यहाँ पे एक लिफ्ट स्टॉप हो रही है, यहाँ पे हो रही है और यहाँ पे हो रही है, तो तीन लिफ्ट पंद्रहवें फ्लोर पे तीन लिफ्ट स्टॉप हो रही है, तो ये जो चौथी लिफ्ट है ये नहीं रुकेगी, इस पे क्रॉस कर देना। तीन से ज्यादा एक फ्लोर पे लिफ्ट नहीं रुक रही। पॉइंट क्लियर है? एक बात समझ लो। अरे ओहो, दिख नहीं रहा होगा ना, सॉरी सॉरी सॉरी, दिख नहीं रहा होगा, अब दिखेगा। मान लीजिए यहाँ एक लिफ्ट रुकी हुई है, मान लीजिए यहाँ एक लिफ्ट रुकी हुई है और यहाँ लिफ्ट रुक रही, तो तीन लिफ्ट पंद्रहवें फ्लोर पे तीन लिफ्ट रुक रही है, तो जो चौथी लिफ्ट है उस पर क्रॉस लग जाएगा क्योंकि ये नहीं रुक सकती है। क्लियर है? लाइव है सर अभी? बिल्कुल निरंजन, निरात निरंजन नहीं, एक ना, नागिन वाली मूवी थी तो उस पर था भाई, नाम को मजाक मत लेना, बस ऐसे ही कॉमेडी है, ठीक है। तो बिल्कुल लाइव है, ठीक है। तो आप ये चीज समझ गए, इस लाइन का मतलब समझ गए होंगे, इस लाइन का मतलब समझ गए होंगे, ठीक है। All the lift initially start from the ground and at least one lift stop at each floor. कह रहा मान लीजिए यहाँ नहीं हो रही कोई लिफ्ट, यहाँ कोई लिफ्ट नहीं हो रही, यहाँ कोई लिफ्ट नहीं हो रही, यहाँ कोई लिफ्ट नहीं हो रही, ऐसी संभावना बन ही नहीं सकती। मान लीजिए यहाँ नहीं हो रही, यहाँ नहीं हो रही, यहाँ नहीं हो रही, यहाँ, तो कंफर्म है कि यहाँ एक लिफ्ट करेगी ही करेगी। मतलब समझ में आ रहा है? आ रहा है? एक बार ये बता दो, क्लियर है? अब मैं एक काम करता हूं, मैं एक ऐसा काम करूँगा, देखो लिफ्ट रुक रही है तो टिक, लिफ्ट नहीं रुक रही तो क्रॉस। Is that okay? कौन सी लिफ्ट? लिफ्ट पी पे मान लीजिए मैंने यहाँ पे टिक कर दिया ऐसे, तो आप क्या कहोगे, यहाँ पे चौथे फ्लोर पे लिफ्ट पी रुक रही है। अगर मान लीजिए मैंने यहाँ पे क्रॉस कर दिया तो क्या कहोगे, चौथे फ्लोर पे लिफ्ट क्यू नहीं रुक रही है, स्टॉपेज नहीं है, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे है। इसका समझ में आ गया है? एक बार ये बता दो, क्लियर है? ठीक है, चलिए अब मैं यहाँ से ये सब चीजें हटा दूँ और एक एक करके यहाँ से रीड करूँगा। सब लोग एग्री हो? अब सुन लो, सबसे पहले जो बेसिक कंडीशंस दी हुई हैं। First stoppage of lift P is 6, कान खोल के लिख लो। कह रहा जो पहला स्टॉपेज है, पहला स्टॉपेज किस लिफ्ट का, पी लिफ्ट का, वो छठे नंबर पे है। तो यहाँ पे लिफ्ट पी नहीं रुक रही, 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 पहला स्टॉपेज टिक कर दो। इज दैट क्लियर? सब लोग बनाओ मेरे साथ।
क्लियर है? यहां नहीं रुकी, नहीं रुकी, नहीं रुकी, नहीं रुकी, पहला स्टॉपेज छठे नंबर पे आ गया। चलो, लिफ्ट क्यू स्टॉप ओनली लगा है कॉन्जुगेटिव मल्टीपल ऑफ 3, तो क्यू यहां नहीं रुक सकती, नहीं रुक सकती, थ्री वन जा थ्री नहीं रुक सकती, थ्री नहीं रुक सकती, थ्री टू जा सिक्स रुक रही। क्यू की सारी लिफ्ट का स्टॉपेज हमको पता चल जाएगा पहले ही, समझ में आया? चलिए यहां नहीं रुकेगी, नहीं रुकेगी, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री टेन जा थर्टी, और यहाँ बाकी जगह कहीं पे भी नहीं रुकेगा तो मैं क्रॉस कर दूंगा। ठीक, दूसरे कलर से करूं तो थोड़ा प्यारा लगेगा दिखने में, है ना। चलिए, तो यहां पे लिफ्ट नहीं रुक सकती, नहीं रुकेगी, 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 नहीं रुकेगा, नहीं रुकेगी, नहीं रुकेगी, नहीं, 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 नहीं और नहीं। कोई दिक्कत, किसी को कोई प्रॉब्लम तो पूछो। मिडनाइट वॉरियर बैच में ये पजल हम किए थे, समझ में आ रहा? ये पजल नहीं होगी निरंजन, निरंजन ये पजल नहीं होगी, इस टाइप की होगी। मिडनाइट वॉरियर 4 में आई थिंक, नहीं सॉरी, मिडनाइट वॉरियर 3 में हमने पहले क्लास में इसी टाइप का क्वेश्चन किया था, पर वहां पे दूसरा कंसेप्ट भी बताया था, सिखाया था आप लोगों को। प्रदीप कह रहे हैं good afternoon sir. Niranjan A H hello. सबसे एक रिक्वेस्ट है दोस्तों, जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं प्लीज अपने हर दोस्त के, अपने हर कम्युनिटी टाइप के हर दोस्त को जरूर बताना कि rohit sir यहाँ पे भी पढ़ा रहे हैं, मेंस का कंटेंट दे रहे हैं, मेरे लिए कुछ तो भला कर दो यार, ठीक है। ये पजल मेंस में अप्रोक्स कितना टाइम ले लेगी? 20 से 25 मिनट समझने का टाइम है, इसमें टाइम नहीं लगती, इसमें रीड करना है और टिक करना है बस, ठीक है। सबसे कम टाइम लेने वाली पजल है, ठीक है। चलो अच्छा, आ, सुनो, मैंने कहा था यहाँ पे ये ना, इसको फर्स्ट टाइम जो रुक रही है सिक्स्थ पे रुक रही है, तो इसको भी मैं कलर चेंज कर लेता हूँ और लाल कलर से। यहां नहीं रुक सकती, नहीं रुक सकती, नहीं रुकेगी लिफ्ट, नहीं रुकेगी, नहीं रुकेगी। पहली बार जो रुक रही है वो यहां पे रुक रही है according to with this these condition. अब देखो लिफ्ट आर के बारे में, lift R does not stop on any even floor. तो एक काम करो, लिफ्ट आर जितने भी इवन फ्लोर हैं सब पर क्रॉस लगा दो। क्यों? क्योंकि ये साफ बोली है lift R does not stop on any even floor. नहीं रुकेगी, नहीं रुक, चार पांच छह नहीं रुकेगी, आठ पे नहीं रुकेगी, दस पे नहीं रुकेगी, बारह पे नहीं रुकेगी, चौदह पे, सोलह पे, अठारह पे, बीस पे, बाईस पर, चौबीस पर, छब्बीस, अट्ठाईस, तीस, बत्तीस, चौंतीस। क्लियर है? ये बता दो। शेयर किए थे हम सर, ब्लॉक कर दिए मुझे एडमिन। <laughs> अरे भाई एडमिन से पूछ लिया करो यार। <laughs> ठीक है, ये बात क्लियर है। लिफ्ट आर ऑड पे ही रुकेगी, इवन पे तो रुक नहीं सकती। बात क्लियर है? चलो आगे देखो, lift S stop only on even, तो एस के लिए ऑड वाली पोजीशन काट दो, लाइक ये वाली तीन पांच सात नौ ग्यारह तेरह पंद्रह सत्रह, ये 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 ये। एक सेकेंड, क्या कह रहा है? ओनली ऑन इवन ना, ठीक है, यहां पे केवल केवल इवन इवन पोजीशन पे रुकेगी। ये बात कंफर्म है? ये बता दो। अब ये बेटा ये मत कह देना सर इसका मतलब जो बची हुई जगह उन पे टिक कर दो। अरे तो फिर पजल क्या बनी? तो फिर पजल क्या बनी? इन पे टिक होगा कि नहीं होगा, ये बात हमें पैसेज से पता चलेगी। कैसे चलेगी? पैसेज से। ठीक, ये कंडीशन वैलिड हो गई, सबको समझ में आ गई यहां तक? सब सब लोग एक बार यस कर दो। सब लोग समझ गए आ गए यहां तक समझ में आ गई? देखो मेंस का कंटेंट ना बच्चा नहीं पढ़ना चाहता। एक चीज आप लोग, ये चीज सच्चे, ये सत्य है, अगर मैं यही प्री का क्लास लेकर आऊंगा तो बच्चा जुड़ेगा, बच्चा नए भी बच्चा भी आएगा वो भी दिखेगा, क्योंकि उसको हलवा चीज पसंद है। देखो मन की तसल्ली के लिए बेटा, कभी मैं वादे के साथ कह सकता हूँ, जो तुम आसान आसान चीज पढ़ोगे कभी तुम्हारी नौकरी नहीं लगेगी। ये बात फैक्ट है। इस चीज को आप जितना जल्दी आप समझ सकते हैं आपकी भलाई है। आप इजी चीज करोगे प्री में, प्री क्लियर कर लोगे, मेंस में आप प्रॉब्लम फेस करोगे। तो भैया अब तुम्हारा डिसीजन है, तुम्हें पढ़ना है तो पढ़ो, ठीक है। चलो दीप विश्वकर्मा नमस्ते, चलो स्टार्ट करें। चलिए ये तो बेसिक कंडीशंस थी जितना मैंने आपके सामने बना के रखा है। भैया ये आपको बेसिक कंडीशंस जो दी हुई थी मैंने बना के रख दी है, कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं होनी चाहिए थी। किसी को कोई प्रॉब्लम है यहाँ तक तो पूछ सकता है। अब हम पढ़ने जा रहे हैं पैसेज, जो मेन मुद्दा है हमारे क्वेश्चन का, ठीक है। चलो चलिए, only 3 times lift P and Q stopped on the same floor and those are at even floor below 25 and above 5 but not at floor number 12। पहले तो फ्लोर नंबर 12 ढूंढो, ये रहा floor number, lift P and Q, P and Q नहीं रुक रहे। सबसे पहले एक चीज देखो, लाइन फिर से पढ़ो और फिर से समझो कि क्या कह रहा है, ठीक है। लाइन फिर से पढ़ो और क्या कह रहा है देखो, कह रहा है केवल तीन टाइम्स, तीन बार लिफ्ट पी और लिफ्ट क्यू रुक रही है सेम फ्लोर पे एट इवन फ्लोर। तो मैं यहाँ पे लिख दूं पी प्लस क्यू, एक तो रुकेगी इवन फ्लोर पर, कितने टाइम्स, 3 टाइम्स। कैसे यूज करना भी बताऊंगा। 3 टाइम्स रुक रही, 3 टाइम्स ना, हाँ 3 टाइम्स रुक रही है। बिलो 25 फ्लोर, 25 से नीचे मतलब इसके नीचे, एंड अबव फ्लोर 5, और इसके बाद इतने में पी और क्यू रुक रही है 3 टाइम्स। ऑब्जर्वेशन आपका मैं चाहूंगा यहां पे, एक बार यहां टिक हो रहा है पी और क्यू, एक बार रुक रही है, देखो एक बार ये देखो इवन फ्लोर पे, देखो दिख रही है, दिख रहा है सबको दिख रहा है, कर्सर पे फोकस करो, ये पी और क्यू दोनों पे टिक है, दिख रहा होगा। तो अब हमें यहां से यहां तक के बीच में 3 बार चाहिए थे, जिसमें से एक बार मिल गया, तो 2 ही बार अब हमको चाहिए पी और क्यू इवन पोजीशन पे रुकेगा, 2 ही बार। पर नहीं मालूम, आगे बढ़ते हैं, इंफॉर्मेशन को रीड करते हैं, बाद में देखेंगे। Only lift, only both lift Q and R, क्या कह रहा है, केवल, हिंदी समझिएगा, कह रहा है केवल लिफ्ट क्यू और लिफ्ट आर स्टॉप हो रहे हैं फ्लोर नंबर 9 पे और फ्लोर नंबर 15 पे। आइए इसको प्लॉट कर दे। फ्लोर नंबर 9 कहाँ है, ये रहा फ्लोर नंबर 9, ठीक। कह रहा है यहां पे केवल क्यू और आर रुक रहे हैं 9 और 15 पे, तो क्यू और आर, आ, क्यू तो रुक रहा है आर रुक रहा है और क्यू ओनली लगा है तो यहाँ पे ये क्रॉस हो जाएगा। क्लियर हो गया। सिमिलर पंद्रह में भी क्यू रुक रहा है तो आर भी रुकेगा केवल और यहाँ क्रॉस हो जाएगा। बात क्लियर हो गई, बात क्लियर हो गई। कहीं यहीं तो कह रहा है, कह रहा है ओनली, केवल क्यू और आर रुक रहे हैं इस नाइन पे और पंद्रह पे, और कोई लिफ्ट नहीं रुक रही। तो नौ और पंद्रह पे क्यू और आर, क्यू और आर के अलावा कोई और लिफ्ट रुक ही नहीं रही है, ये बात साफ साफ पता चल चुकी है। ऑब्जर्वेशन कहता है हर फ्लोर पे कोई एक लिफ्ट रुक रही है। इस फ्लोर की बात करें, इस पर्टिकुलर फ्लोर की बात करें तो ये नहीं रुक रही, ये नहीं रुक रही, ये नहीं, तो मतलब एक लिफ्ट तो रुकेगी, दैट इज आर। ऑब्जर्वेशन था यहां पे। फ्लोर नंबर वन की बात करो, ये नहीं रुक रही, ये नहीं रुक रही, ये नहीं रुक रही, तो ये रुकेगी पक्का। ऑब्जर्वेशन की बात थी और कोई बात नहीं थी। यहां तक क्लियर है? कोई डाउट है किसी को तो पूछो। आगे पढ़ते हैं। अब कहता क्या है, कहता है lift R stop only four times below floor number nine. चलो आर के पास जाओ, कहता आर जो है केवल चार बार रुक रही है बिलो नाइन, नाइन से बिलो मतलब एक से लेके आठ तक के बीच में चार बार रुक रही है। कौन आर? एक दो तीन चार। इसका मतलब जो बचे हुए ब्लैंक हैं ये डिसाइड कर दिया ये लाइन की lift R stop only four times below nine floor. तो नाइन फ्लोर के नीचे मतलब एक से लेके आठ के बीच में मुझे चार बार लिफ्ट आर को रोकना था, तो दो बार तो रुक रही है और दो ब्लैंक भी खाली हैं। तो ये ब्लैंक मैंने आपको क्या बोला था, यहाँ टिक होगा कि नहीं होगा ये डिसाइड करेगा पैसेज। तो पैसेज ने कहा हाँ यहाँ पे टिक करो और यहाँ पे भी टिक करो। अब लाइन को पढ़ो, कहता है कि lift R stop only four times below nine floor, तो बिल्कुल एक दो तीन चार, नाइन फ्लोर के बिलो चार बार लिफ्ट रुक रही है। क्लियर है? चलो आगे देखें, आगे देखो, lift S does not stop at floor number thirty two and twenty four। क्या बताया था, लिफ्ट एस जो है इवन पे होगा, लिफ्ट एस जो होगी इवन पी होगी, पर उन इवन में से जो लिफ्ट फ्लोर 32 है और 24 वहां नहीं रुक रही है। कौन कौन से फ्लोर? 32 और 24। 24 पे काट दो और 32 पे काट दो, तो कट गया, कट गया, ठीक है, टिक हो गया, कट गया, कट गया, कट गया, तो इस पे तो टिक होगा ही होगा ना, इस पे तो टिक होगा ही होगा ना। ढूंढो ऐसी जगह और कहां कहां हो रहा है कि 3 फ्लोर कट गए हों, और कहीं नहीं दिख रहा है। बाकी देखते हैं, भगवान की देन, आगे बढ़ते हैं क्या आता है। ठीक है, चलो, कह रहा only one lift stop at floor number 10। दसवें फ्लोर को फोकस करो, दसवें फ्लोर को, इसको हटाओ पहले तो, इसको हटाओ, दसवें फ्लोर को, इसको फोकस करो। कह रहा है केवल एक ही लिफ्ट रुक रही है, चाहे वो पी हो सकती है या वो एस हो सकती है, बट दसवें और चौदह नंबर पे, दसवें और चौदह नंबर पे, चौदह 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 ये रहा, यहां पे और यहां पे, but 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 not lift S. अरे भैया रुक जाओ और जाओ जरा देखो कि लिफ्ट एस नहीं रुक रही यहां पे और यहां पे भी, तो कट गया, कट गया, कट गया, टिक हो जाएगा, कट गया, कट गया, कट गया, टिक हो जाएगा। इज दैट क्लियर? क्लियर है, ठीक है, आगे बढ़े। चलिए, अरे sorry sorry sorry, lift R stop 2 times, दो बार रुक रही है, बिलो बिटवीन बोल दिया ना, बिटवीन, बिटवीन बोला है 9 और 15 के बीच में। कह रहा है नाइन्थ फ्लोर और 15 फ्लोर के बिटवीन में आर जो रुक रही है वो 2 टाइम्स रुक रहा है, 2 टाइम्स। तो 9 और 15 के बीच में 9 ये रहा और 15 ये रहा, तो इनके बीच में मतलब इतने फ्लोर के बीच में आर मुझे 2 बार रुकना चाहिए था, तो 2 बार रुक सकता है बिल्कुल। इस पे टिक करो और इस पे टिक करो, वाह वाह, बस यही तो बात बोली थी। अब यहां पे खाली था तो डिसाइड करना था टिक होगा कि नहीं होगा, तो अब तो टिक होगा ही, क्यों? क्योंकि लाइन बोली है ना, R stop 2 times between floor number 9 and 15 and 2 lift stopped between the floor where lift R stop between floor number 9। आहा, कह रहा आर और 15, आर और 15 वाली लिफ्ट पे, मतलब इन इन जगह पे ये जो फ्लोर है ये वाला, 2 लिफ्ट रुक रही हैं, तो इसका मतलब एक ये लिफ्ट रुकेगी और एक ये लिफ्ट रुकेगी। इज दैट क्लियर? यही तो कह रहा है, पढ़ो लाइन को, फिर से पढ़ो, फिर से पढ़ो।
सुनो प्यार से पढ़ना आपकी बात, लेकिन कह रहा है कि lift R stop two times, दो बार रुका है बिटवीन फ्लोर नंबर 9 एंड 15। मैंने कहा चलो मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूं, ये रहा फ्लोर नंबर 19, ये रहा फ्लोर नंबर 15, इनके बीच में आर दो बार रुक रहा है। तो आप कहोगे बिल्कुल सर, एक बार ये रुका आर रुका, और एक बार ये रहा रुका, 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 यस सर रुका। अब आर ये जो दो लोगों के बीच में फ्लोर आ रहा है, इस फ्लोर पे दो लिफ्ट रुकेंगी, तो केवल दो लिफ्ट रुकने के लिए एक यही संभावना है, ये वाली और ये वाली, और कोई संभावना नहीं है। यस सर, ये लाइन कहां लिखी थी, आइए बता देते हैं। ये लाइन लिखी थी यहां पे, एंड दो लिफ्ट, दो लिफ्ट स्टॉप किसके बिटवीन में, बिटवीन उस फ्लोर के जहां पे लिफ्ट आर रुक रही है, किसके बिटवीन में, 9 और 15 के, 9 और 15, मतलब वही बात जो मैंने अभी आपको बोली। क्लियर है, ये बात समझ में आ गई होगी। आगे बहुत आराम से समझा रहे हैं, एक एक लाइन समझा रहे हैं पकड़ पकड़ के, ताकि आपको चीज समझ में आ जाए। ठीक, lift P does not stop at floor number 12, तो जाओ चुपचाप। एक सेकेंड, क्या कह रहा है, क्या कह रहा है, क्या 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 क्या, lift P does not stop at floor number 12, तो कुछ तो गड़बड़ कर दिए लग रहा है, कुछ तो गड़बड़ कर दिए, रुक जाओ देखने दो, लैंग्वेज पढ़ने में दिक्कत कर दिए हैं क्या, रुक जाओ, लिफ्ट, ओ माय गॉड, ओहो, okay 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 okay, एक छोटी सी मिस्टेक हुई है शायद, रुक जाओ देख लेने दो। Yes got it, the mistake, observation सुनो, हाँ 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 बिल्कुल, यहां पे नहीं होगा, ये लाइन कह रही है, सुनो मिस्टेक मेरी सुन लो, मेरा ऑब्जर्वेशन, आंखों का धोखा हो गया था, I am very sorry, I am very sorry, आंखों का धोखा हो गया था, सुनो आंखों का धोखा, सुनो मेरी बात, कह रहा है कि लिफ्ट पी जो है does not stop at floor number 12, तो सिंपल है यार, यहां पे क्रॉस करो और इन दोनों के बीच में दो लिफ्ट रुकनी थी, ये रही ना, ये देखो एक ये लिफ्ट रुक रही है और एक ये लिफ्ट, हम तीसरी लिफ्ट भी रुकवा रहे थे, ये आंखों का धोखा हो गया था मेरा, मेरी तरफ से गलती थी। ये किसी ने बोला भी, आई थिंक दीप विश्वकर्मा सर, मगर एस भी तो उसी फ्लोर पर है, बिल्कुल आई थिंक तुमने इसी को नोटिस कर रही थी दीप, दीप विश्वकर्मा, बता दो यही बात कह रहे थे आप।
मैं कह रहा हूं, इसने कहा कि जो, अ, लिफ्ट पी है वो फ्लोर 12 पे नहीं रुक रही, पर कह रहा कि लिफ्ट आर, लिफ्ट जो दो आर रुक रहे थे इनके बीच में जो दो फ्ल-, एक फ्लोर आ रहा है उसके में आपके दो लिफ्ट रुकनी थी, तो एक ये लिफ्ट रुकेगी और एक ये लिफ्ट रुक रही है, ठीक है, ये वाली नहीं रुक रही थी, ये तो क्रॉस हो गया, यहां पे क्लियरली हो गया, तो एक ये लिफ्ट रुक रही, एक ये लिफ्ट रुक रही। अभी क्लियर है ये बता दो। यस यस ना, हाँ मैं वही कह रहा था, आंखों का मेरे तरफ से धोखा हो गया था एक्चुअली, ठीक है, तो उसके लिए सॉरी। चलो अभी क्लियर है, कोई डाउट नहीं, क्लियर है। क्योंकि देखो ये कह रहा कि, अ, देखो मैं फिर से बताता हूं, 9 और 15 के बीच में दो आर रुकने चाहिए, मैंने कहा रोक दिए दो आर, आपने लिफ्ट आर रुकनी चाहिए। अब ये जो दो लिफ्ट रुक रही है इसके बीच में जो फ्लोर है, इस फ्लोर पे दो लिफ्ट रुकनी चाहिए, एक लिफ्ट और दो लिफ्ट, बस दो ही रुकनी चाहिए थी। तो दो रुक रही हैं तब पॉसिबल है, क्योंकि एक तो ऑलरेडी रुक रही है, दूसरी या तो ये हो सकती थी या तो ये हो सकती थी। बट यहां पे ये बात बोल दी गई कि लिफ्ट पी जो है फ्लोर नंबर 12 पे नहीं रुक रही, तो एक ये लिफ्ट रुक रही है, एक ऊपर वाली रुक रही है। अभी क्लियर हो गया होगा, क्योंकि, अ, अ, क्योंकि जगह एस टाइप हो गया। सर मैं लड़का हूं, अच्छा ठीक है, लड़का लड़की, ठीक है भाई, ठीक है, अभी सही है दीप भाई, ठीक है। <laughs> चलो आगे बढ़े, ठीक आगे बढ़ते हैं। Lift R and S stop at four floor, sorry at the floor number which is multiple of 11. Focus my word, lift R and stop, R and S stop हो रहे हैं मल्टीपल ऑफ 11। आ जाइए, आर और एस की बात कर रहा है, इस लिफ्ट की बात कर रहा है और इस लिफ्ट की मल्टीपल ऑफ 11 कर रहे हैं। 11 वन जा 11, ठीक है, 16 पे नहीं करना चाहिए वैसे तो। सोचो क्या क्या कर सकते हो, कहां कहां टिक कर सकते हो, इसको हटा दे, क्लियर करते हैं। बिल्कुल किसने, यश ने लिखा है, तो मल्टीपल ऑफ 11 तो आपका 11, 22 और 33 ही हो सकता है। चेक करो 11th फ्लोर पे। एस नहीं कर रहा है तो आर तो कर रहा है, कोई बात नहीं, 22वें फ्लोर पे आ जाओ। आर नहीं कर रहा तो एस तो करेगा।
तैतीसवें पे आ जाओ, ये करेगा। क्यों ऐसी लाइन बोली आर और एस के बारे में? क्योंकि आर आपका और एस आपका, एस आपका इवन पे था और आर आपका ऑड पे था। तो ये बताओ यहां पे कौन रुकेगा? आर। यहां पे कौन रुकेगा? एस। और यहां पे कौन रुकेगा? आर। क्लियर है? क्लियर है? जल्दी जल्दी बता दो, जल्दी जल्दी बता दो, क्लियर है? क्योंकि आर और एस की इवन और ऑड वाली प्रॉपर्टी मत भूलना। अभी क्लियर है सबको? ये बात बता दो, यस सर क्लियर है। आगे बढ़ रहे हैं हम। Only lift Q, only lift Q stop at floor number 21। जरा आइए 21वें फ्लोर पे, कह रहा इस फ्लोर पे केवल क्यू रुकेगा, मतलब ये, बाकी कोई नहीं, बाकी कोई नहीं, केवल यही रुकेगा। तो मैंने कहा ठीक है रुक जाओ तुम, मैंने कहा तुम रुक जाओ, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलो आगे पढ़ो। एंड फ्लोर 27, और 27वें फ्लोर पे भी, 27वें पे आया, कह रहा है भैया केवल क्यू का राज होना चाहिए, क्यू का, बाकी किसी का राज नहीं चलेगा, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, तानाशाही नहीं चलेगी। ठीक सर, ये वाला, सर ये वाला समझा दो फिर से, कौन वाला समझा दे? चलो ये कह रहा था आर और एस, एस आपका इवन फ्लोर पे ही रुकेगा और आर आपका ऑड फ्लोर पे रुकेगा। ध्यान से देखना दीप, तो कह रहा आर और एस आपके रुक रहे हैं 11 के मल्टीपल में, तो 11 हुआ, 22 हुआ और 33 हुआ। यहां कौन रुकेगा? आर। यहां कौन रुकेगा? आर। और यहां कौन रुकेगा? एस। हो गया डन। क्लियर है दीप? दीप क्लियर है? दीप क्लियर है? दीप क्लियर है? चलो आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। Lift P stop only 3 times, केवल 3 बार रुक रहा ऑन इवन फ्लोर। लिख लो यार एक बार इसको कि lift P 3 times इवन फ्लोर, ये हटा दो, ये सब, ये तो समझाने के लिए लिखे थे, ये भी हटाओ, 9 15 ये भी हटाओ। Lift P 3 times on even floor between the topmost floor and floor which is even multiple of 11, मतलब 34 से लेके 22 तक P जो है 3 टाइम्स रुक रहा है इवन फ्लोर पर। तो एक बार ये हो गया, दो ये, तीन, नहीं ऐसा नहीं हो सकता, नहीं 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 नहीं, अभी छोड़ दो, छोड़ दो इतने पे, आगे पढ़ो, आगे पढ़ो। Two lift stop at floor 26 and 34, रुक जाओ, 26 और 34, 26 और 34, कह रहा कितनी लिफ्ट रुक रही, 2 lift stop at floor 26 and 34, 26 मतलब 2 लिफ्ट तो मतलब यही हो सकती, एक ये, एक ये <laughs> और यहां पे एक ये और एक ये, दैट्स इट, दैट्स इट, है ना, और कोई पॉसिबिलिटी नहीं हो सकती ना, जल्दी बताओ। ठीक भाई, 26 और 34वें फ्लोर पे केवल 2 लिफ्ट रुक रही, तो 1 2 1 2, दैट्स इट। ठीक, चलो आगे देखते हैं। Lift P does not stop between floor number 32 and 26, 32 and 26, 32 and 26 के बिटवीन में लिफ्ट पी रुकी नहीं रही है, नहीं रुकेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी। क्लियर? 32 से 26 के बिटवीन में ये फ्लोर, ये फ्लोर, ये फ्लोर, ये फ्लोर, ये फ्लोर, पी नहीं रुक रहा है, पी नहीं रुक रहा है। अब तानाशाही नहीं चलेगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी तो यहां चल जाएगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी तो यहां चल जाएगी, नहीं चलेगी, नहीं चलेगी तो यहां चल जाएगी। क्लियर है? क्लियर चीजें दिख रही देखो। और ये कह रहा था 22 से 34 के बीच में लिफ्ट पी इवन फ्लोर पे 3 बार रुक रही है, जिसमें से एक बार तो ये काउंट हो गया मेरा, दो बार ये हो जाएगा, तीन बार ये हो जाएगा, ये बता दो क्लियर हो गया चीजें कि नहीं क्लियर हुई? क्लियर हो गई कि नहीं हो गई पहले ये बता दो। तीन बार रुक रही है, लाइन पूरी वैलिड हो रही है। चौंतीस से लेके छब्बीस तक के बीच में पी जो है तीन बार रुक रही है इवन फ्लोर पे, सॉरी छब्बीस कह रहे हैं बाईस तक के बीच में, और बाकी कहीं नहीं रुक रही। ये देखो लाइन बोली गई है, मैंने आपको पढ़ाया था ये line, lift P stop only केवल three times on even floor between the floor top most floor that is चौंतीस वाले पे और floor which is even multiple of eleven that is बाईसवां। तो चौंतीस से बाईस तक के बीच में पी तीन बार रुक रहा है, तो एक, दो और तीन, और पी रुक नहीं रहा है। क्लियर हुआ? यस और no guys, first of all बताओ। तो कैंसिल कर दो, कैंसिल कर दो, कैंसिल कर दो। क्लियर है सर? बत्तीस से छब्बीस के बीच में नहीं रुक रहा है ना? हाँ, बत्तीस से छब्बीस के बीच में, तो मैंने रोकी भी कहां दीप, आप देखो ना, बत्तीस से छब्बीस के बीच में ये वाली फ्लोर, ये वाली फ्लोर, ये वाली फ्लोर, ये वाली फ्लोर और ये वाली फ्लोर, कहां पे मैंने पी रोका है दीप, ये बता दो। क्लियर है तुमको? नहीं क्लियर है पहले ये बताओ। यही तो बात कह रहा है, lift P does not stop between floor बत्तीस एंड छब्बीस। तो मैंने भी कहां रोकी, छब्बीस और बत्तीस के बीच में, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, पी को रोका ही नहीं है। क्लियर है बताओ, क्लियर है दीप? दीप क्लियर है सर? बाईस पी की इंफॉर्मेशन है क्या हमें? बाईस पी की इंफॉर्मेशन बिल्कुल थी ना, तभी तो मैंने टिक किया है, पहले ही नहीं टिक किया है। देखो मैं क्या कह रहा था यश, यहां पे टिक किया है तो कहीं ना कोई इंफॉर्मेशन दी थी तभी मैंने टिक किया है, ऐसे नहीं किया है, ठीक है। स्टार्टिंग से आपने देखा नहीं लग रहा है, स्टार्टिंग से देखा नहीं। अब मुझे ये चीज तुमको प्रूफ करने के लिए एक रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो को थोड़ा पीछे कर देना कि लिफ्ट पी पे बाईसवें पोजीशन पे सर ने क्या सोच के टिक किया है। सर आपने ऊपर कुछ किया था, मैंने कुछ किया था नहीं समझ में आया भाई। ऊपर ये किया था कि जैसे कट गया कट गया कट गया तो उस पर टिक लग जाता है, ठीक है ना, ये कह रहा हूं। चलो आगे देखा जाए।
कोई डाउट है तो पूछो भाई। अब डाउट आप ये पूछोगे कि ये वाला टिक कैसे कर दिया या ये वाला टिक, तो यार नहीं बता सकते ना, क्योंकि ये पजल वैसी नहीं है कि यहाँ पे जाके ऐसे चिपका दे। ये पजल ऐसे कि आप लाइन टू लाइन पढ़ते चले जाओ, टिक करते चले जाओ। अगर आपको डाउट है कि यहाँ पे ये टिक कैसे आया तो इसी वीडियो को पीछे करके देखो, दिख जाएगा कि rohit sir ने क्या दिमाग से किया है, ठीक है ना। चलो अब ज्यादा लोग बचे नहीं है इस वीडियो को देखने के लिए, हम भी जल्दी जल्दी निपटा दे, खत्म करें यार। सर आपने ऊपर कुछ किया था, पता नहीं क्या मैंने किया था भाई, ठीक है चलो फटाफट पढ़ो। तो थोड़ा सा अब मैं हाइड हो जाता हूँ क्योंकि प्रॉब्लम आ जाएगी रीडिंग में एक्चुअली, ठीक है। चलो कहाँ पे थे, lift P, lift P stop once between floor six and fourteen, छः एंड फोर्टीन, फोर्टीन एंड सिक्सटीन के बीच में वंस रुक रही है, वंस तो रुक रहा है ना दसवें नंबर पे, बाकी तो जगह नहीं रुकना चाहिए। छह और चौदह, यस और नो, छह और चौदह के बीच में, चौदह और छह के बीच में लिफ्ट पी एक ही बार रुक रही है, जो भी दसवें, तो यहां नहीं रुक सकती, नहीं रुक सकती, नहीं रुक सकती और नहीं रुक सकती। क्लियर है सर? एक बार फिर से देखना पड़ेगा स्टार्टिंग से, बिल्कुल आपको देखना पड़ेगा, गलती आपकी है, आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। नहीं कट गया, कट गया, कट गया तो यहां पे टिक हो जाएगा ना, सिंपल सी बात है, यही तो बताया था, हर फ्लोर पे एक बार लिफ्ट तो जा रही है, ये भी आपको देखते हुए चलना है, ठीक है, ये भी आपको देखते हुए चलना है, ठीक है। आगे देखिए, <laughs> चलो आगे, two lift stop on the top most floor, बिल्कुल टॉप फ्लोर चौंतीस पे एक बार ये रुक रही है, एक बार ये रुक रही है, दो लिफ्ट हो रही है, रुक रही है, बिल्कुल। बिटवीन फ्लोर छब्बीस एंड छह, छब्बीस एंड छह, lift S stop only four times, oh my god, एक दो तीन, तीन बार तो रुक रही है लिफ्ट एस, तीन बार छब्बीस से लेके एच छह तक का लिफ्ट तीन बार रुक रही है, एक दो तीन, रुकनी है चार बार, तो यहां पे टिक होगा, यहां टिक होगा, यहां टिक होगा, नहीं मालूम, मतलब लिफ्ट एस यहां रुक सकती है या यहां या यहां, नहीं मालूम अभी कुछ भी। ध्यान से रहो, कंसंट्रेशन लगा के रखे रहो, ठीक है। चलो आगे देखते हैं कि क्या है।
Lift S stop at floor number thirty, तो थर्टी पे जाओ और एस के लिए टिक कर दो क्योंकि ये बात बोल दी गई है, ठीक है। चलिए आगे, only lift P Q and lift S, अट्ठारहवें फ्लोर पे केवल पी क्यू एस रुकेगा, अट्ठारहवें पे पी क्यू और, और कौन सी लिफ्ट पी क्यू एस, अट्ठारहवें पे पी क्यू एस, ओहो पी क्यू और एस। बात देखो समझने आ रही है बात। अट्ठारहवें फ्लोर पे लिफ्ट पी रुकेगी, लिफ्ट क्यू रुकेगी और लिफ्ट एस रुकेगी, बस। अब कह रहा था छह से लेके छह से लेके छब्बीस तक के बीच में एस जो है चार बार रुक रही है, एक दो तीन चार, तो बाकी की जगह क्रॉस क्रॉस, क्लियर है। थ्री पॉसिबिलिटी बनेगी। हैं? तीन पॉसिबिलिटी किसकी बात कर रहा है भाई मेरे? तीन पॉसिबिलिटी कहां से बन जाएगी? <laughs> दीप कहां पे खो गए हो? तीन पॉसिबिलिटी, पॉसिबिलिटी तो बन ही नहीं सकती है, बनाओगे तो फिर पूरा पेपर चला जाएगा। <laughs> पॉसिबिलिटी तो है ही नहीं। जब ये बात कह दी अट्ठारहवें फ्लोर पे केवल पी क्यू एस रुकेगा तो हो गया गेम, बाकी तो एस की केस गलत हो गए जाएंगे, बिल्कुल हो जाएंगे। एस के लिए परफेक्ट बन रहा है चीज, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलो आगे देखो, only one lift is stop just below बत्तीस एंड जस्ट अबव फ्लोर अट्ठाईस। बत्तीस फ्लोर के जस्ट बिलो केवल एक लिफ्ट रुक रही है, बत्तीस के जस्ट बिलो एक हो रही है, बिल्कुल रुक रही है, और अट्ठाईस से कह रहा अट्ठाईस से जस्ट अबव मतलब उनतीस पे, अट्ठाईस से जस्ट अबव उनतीस पे एक लिफ्ट हो रही है, बिल्कुल बात बराबर। अच्छा चलो ठीक है, समझ गया दीप, ठीक है चलो यहां तक समझ। Lift P stop only after every one floor from fourteen, मतलब चौदह फ्लोर के बाद से लिफ्ट पी अल्टरनेट रुक रहा है, मतलब यहां रुकेगा यहां नहीं, रुका नहीं, रुका नहीं, रुका नहीं, कब तक चलेगा भाई? टू फ्लोर नंबर छब्बीस तक, तो छब्बीस तक चल रहा है, बिल्कुल चल रहा है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। चौदह के बाद से और छब्बीस तक यही काम चलेगा। कह रहा चौदह के बाद पी रुका नहीं रुका, रुका नहीं रुका, रुका नहीं रुका, रुका नहीं रुका, रुका नहीं रुका और छब्बीस तक। क्लियर है भाई?
एक मीठी बात, पी के लिए सारी कंडीशन हो चुकी हैं, क्यू के लिए सारी कंडीशन हो चुकी हैं, और आर के लिए भी बची हैं कुछ चीजें बना लेंगे, और एस के लिए बची हैं कुछ कंडीशंस बना लेंगे। लेकिन पी और क्यू साथ में इवन पे रुक रहे हैं थ्री टाइम्स, ये तो मेरी डन हो रही है, साफ साफ दिख रहा है। ये पहली कंडीशन जो थी ये हमें साफ साफ दिख रही। आगे देखते हैं, the number of times lift Q stop below ten, उतने ही number of times lift S रुक रहा है below ten floor, no lift stop on the floor where lift S stops below. ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, कह रहा है टेन के बिलो क्यू जो है कितनी बार रुक रही है टेन के बिलो, एक दो तीन, तीन बार रुक रही है, तो लिफ्ट एस भी रुकेगी तीन बार दस के नीचे, दस के नीचे एक दो तीन, अरे बाप रे बाप ये तो माजरा हो जाएगा। सुनो कट गया कट गया कट गया तो टिक हो गया। <laughs> ठीक है, दस के नीचे एस तीन बार रुकेगा, दस के नीचे तीन बार मतलब एक बार और दो बार हो चुका है, तो कट गया कट गया कट गया, टिक हो गया, बस हो गया। यहां कट जाएगा, क्यों? क्योंकि एस दस के नीचे एस तीन बार रुक रहा है, तो एक बार दो बार और तीन बार, बात खत्म, कट गया। भैया कंसंट्रेशन चाहिए, नहीं चाहिए तो फिर मामला सर एस के बात कर रहा था। अच्छा समझ में आया गुरु, ठोको ताली। एस के लिए भी हो गया डन, एस के लिए भी सारी टिक हो चुकी हैं चीजें, क्यू के लिए भी हो चुकी हैं, पी के लिए, बस आर पे फोकस करना है। बस आर के लिए भी दो तीन बातें बोली गई हैं कि कट गया कट गया तो टिक हो गया, कट गया कट गया तो टिक हो गया, कट गया कट गया कट गया तो टिक हो गया, कट गया कट गया तो टिक हो गया। क्वेश्चन सॉल्व। और पढ़ लेते। Lift P did not stop just below the topmost floor but lift R stopped. कर तो रहा है, लास्ट कंडीशन भी कर रहा, लास्ट कंडीशन भी कर रहा, सॉल्व हो गया। सर ये कैसे कट कट गया हो गया सर, कैसे कट गया ना बेटा, आपको रिपीट टेलीकास्ट देखना पड़ेगा। कह रहा था मैंने स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि जब कोई भी लिफ्ट पे एक पर्सन जरूर रुकेगा, एक फ्लोर पर, एक किसी फ्लोर पर एक लिफ्ट जरूर रुकेगी, तो जब तीन कट गई तो एक टिक होगा। समझ में आ गया?
ठीक है, क्या बोला था, हर फ्लोर पे एक लिफ्ट रुकेगी, अगर तीन कट गई तो एक तो टिक ऑटोमेटिकली, जैसे कि ये देखो कट गया, नहीं रुकी, नहीं रुकी, नहीं रुकी, और इस लिफ्ट, इस फ्लोर पे कोई एक लिफ्ट रुकेगी ही रुकेगी, तो यही बची ना, टिक कर दिया। समझ में आ गया कि नहीं, जल्दी बताओ। हाँ? तो भैया हो गया क्वेश्चन सॉल्व, दस मार्क्स पक्के। ठीक है, बोलो बोलो जय माता दी जल्दी से सब लोग, और क्वेश्चन शेयर जरूर किया करो, देखो शेयर जरूर करो, क्या करो, शेयर जरूर करो, सब लोग आंसर अपना टिक कर लो। ठीक है, बोलो पजल बैच परचेस कर लो, ये मत सोचो rohit sir साथ देंगे पूरा मेंस तक फ्री में आपको, वैसे दिया है मिडनाइट वॉरियर टू थ्री फोर, और अगर लिफ्ट वाली और प्रैक्टिस करनी है तो मिडनाइट वॉरियर थ्री पे जाओ, दो क्वेश्चन शायद आई थिंक कराए हैं, वो भी मस्त लेवल के। ठीक है, तो puzzle sitting warrior batch purchase कर लो, एक नवंबर से बैच शुरू हो जाएगा Guidely यूट्यूब चैनल पर, सॉरी Guidely प्लेटफॉर्म पर। ठीक है जी, ज्वाइंट भाई बहुत बढ़िया, चलो मजा आया हो तो जरूर एक बार प्यारे प्यारे कमेंट कर दो। पांच लोग देख रहे हैं, अगर मुझको मिला के चार लोग देख रहे होंगे तो भाई प्लीज चार प्यारे क्यूट से कमेंट कर दो इस वीडियो पे, मजा आ जाएगा। ठीक है ना, चलो bye bye, take care guys, have a nice day, bye.